नमस्कार, डेली करंट न्यूज में अभी की खबर है, दिल्ली सर्विस बिल हुआ पारित। हाल ही में दिल्ली सर्विस बिल संसद के दोनों सदनों से पारित हो गया। भारत के राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू द्वारा हस्ताक्षर किए जाने के बाद यह कानून बन जाएगा। बिल के समर्थन में 131 वोट पड़े, जबकि विपक्ष में केवल 102 वोट ही डाले गए। इस बिल को औपचारिक रूप से राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली सरकार संशोधन विधेयक 2023 कहा जाता है, जिसके जरिए केंद्र सरकार को दिल्ली में अधिकारियों के तबादले, नियुक्ति व निगरानी समेत कई अधिकार मिल जाएंगे। विपक्ष के अनुसार यह सुप्रीम कोर्ट के उस आदेश को खत्म कर देता है जो दिल्ली सरकार को अधिकांश सेवाओं पर अधिक नियंत्रण देता है। इस विधेयक के अनुसार राष्ट्रीय राजधानी के अधिकारियों से पूछताछ और निलंबन केंद्र के नियंत्रण में होगा। उपराज्यपाल को विभिन्न मामलों पर अपने विवेक का प्रयोग करने का अधिकार होगा। इसमें राष्ट्रीय राजधानी सिविल सेवा प्राधिकरण की सिफारिशें और दिल्ली विधानसभा का सत्रावसान, आह्वान और विघटन शामिल होगा। राष्ट्रीय राजधानी सिविल सेवा प्राधिकरण में दिल्ली के मुख्य सचिव, दिल्ली के प्रधान गृह सचिव और दिल्ली के मुख्यमंत्री शामिल होंगे। आइए अब जानते हैं यह विधेयक लाने का कारण क्या है। वर्ष 1991 में संविधान के 69th संशोधन कर दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र यानी नेशनल कैपिटल टेरिटरी का दर्जा दिया गया। 2021 में government of national capital territory act 1991 में संशोधन किया गया। दिल्ली सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी, जिसमें न्यायालय ने कहा कि दिल्ली की नौकरशाही पर चुनी हुई सरकार का ही कंट्रोल है, वह अफसरों की ट्रांसफर पोस्टिंग पर भी अधिकार उसी का है। साथ ही कहा कि पुलिस, जमीन और पब्लिक ऑर्डर को बाकी सभी दूसरे मामलों पर उपराज्यपाल को दिल्ली सरकार की सलाह माननी होगी। इस फैसले के खिलाफ केंद्र सरकार एक अध्यादेश लेकर आई और इस अध्यादेश को कानून की शक्ल देने के लिए संसद में यह बिल लाया गया।